हेलो फ्रेंड्स, मैं अभिजीत स्वागत करता हूं आपको ASANSOL GARDEN चैनल में। दोस्तों, आज मैं लेकर आ गया हूं अपने विंटर के सारे प्लांट्स के अपडेट। मेरे बहुत सारे सब्सक्राइबर्स पूछ रहे थे कि आप जो दो दो रुपये में प्लांट खरीदे थे उसका क्या अपडेट है। तो मैं आज आपको सारा प्लांट अपना दिखाऊंगा जो मैंने एक या दो रुपये में ख़रीदे थे और उस प्लांट का पूरा अपडेट बताऊंगा। तो आप मेरे दोस्त वीडियो के अंत तक बने रहिए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको दिखा दे रहा हूँ कि ये जो मेरा गेंदा का प्लांट है, यानी French marigold लाल गेंदा और कुछ पीले गेंदे भी मैंने ख़रीदा था। वो सारा जो गेंदा का पौधा है उसमें बहुत अच्छी तरह से फ्लावर्स आ रहे हैं, आप देख सक रहे हैं बहुत सारे फूल आ रहे हैं। और ये सारे पौधे मैंने सिर्फ दस रुपये में ख़रीदा था। दस रुपये में मैंने तीस पौधे ख़रीदे थे, छोटे छोटे सीडलिंग्स, बेबी सीडलिंग्स। दस रुपये में मैंने तीस पौधा ख़रीदा था और जहाँ जहाँ मेरे पॉट्स में जगह थी मैंने वहाँ वहाँ उसे लगा दिया और बहुत सारे दोस्तों इसमें फूल खिल कर आ रही है, आप जैसा देख सकते हैं। तो ये मेरा सबसे पहला फ्लावर है जिसका मैं आपको अपडेट बताया और आगे मैं और भी आपको बहुत सारे फ्लावर्स बताऊंगा। और ये देखिए, ये जो मेरा दूसरा प्लांट है, ये प्लांट है दोस्तों कॉर्न फ्लावर का और ये प्लांट काफ़ी बूसी बन गया है। मैंने इस प्लांट पे जो दो काम किया, मैं आपको बताऊंगा कि मैंने इस प्लांट पे क्या-क्या किया है जिस कारण से मेरा जो प्लांट है ये काफ़ी बूसी बन रहा है। उसमें सबसे पहला जो काम है दोस्तों, इस पे जितनी नई नई अभी जो कलियां बन रही है स्टार्टिंग में उसे मैं तोड़ देता हूँ, क्योंकि नई कलियां जो बन रही है उसे तोड़ देने से क्या होगा, उसके साइड साइड से और भी बहुत सारे नए नए ब्रांचेस आ जाएंगे। और एक कलियां तोड़ने से दोस्तों दो तीन ब्रांचेस वहाँ से तीन चार नए ब्रांचेस निकल जाएंगे। इससे क्या होगा, आपका प्लांट जो बूसी होगा। तो मैं जो कलियां तोड़ने का जो काम है स्टार्टिंग में मैं ऑलरेडी एक बार कर चुका हूँ, आज मैं ये दूसरी बार कर रहा हूँ। ये देखिए, मैं कैंची की सहायता से बहुत सारी जो कलियाँ जो बन रही है उसे ऊपर ऊपर वो सारी कलियाँ मैं निकाल लूँगा, जिससे आपका प्लांट जो है और बूसी होता चला जाएगा। तो ये थोड़ा सा सेक्रीफाइस जो है आपको करना पड़ता है अपना प्लांट को बूसी बनाने के लिए। तो उसके बाद क्या होता है कि दोस्तों आपका पौधा जो पूरा जब बूसी हो जाएगा तब आप फूल लेंगे तो आपका पौधे में भर भर के फूल आएंगे और बहुत ही सुंदर लगेगा देखने में पौधा। तो जब ये प्लांट बूसी होने के बाद जब इसमें कलियाँ खिलने लगेंगी तो मैं आपको फिर से एक वीडियो बनाकर पूरा दिखाऊंगा आपको कि किस तरह से मेरा प्लांट में इतने फूल खिल रहे हैं एक एक बार में। तो दोस्तों उसके लिए थोड़ा सेक्रीफाइस ज़रूरत है और मैं, मैं कर रहा हूँ। देखिए कितनी सारी कलियाँ मैं तोड़कर निकाल रहा हूँ और ये सारे कलियाँ तोड़कर निकालने के बाद पौधा बहुत ही अच्छा बुशी हो जाएगा। और दूसरा जो काम है दोस्तों इस पौधे पे आपको करना है कि आपके पौधे पे प्रत्येक तीन से चार दिनों के अंदर सरसों की खली का लिक्विड फर्टिलाइज़र देना है। सुबह के वक्त सरसों की खली का लिक्विड फर्टिलाइज़र देने से क्या होता है, आपका पौधा जो है बहुत जल्दी ग्रोथ करता है और ये काम आपको ज़रूर करना है। तो इस तरह से आपका पौधा जो है बुशी बनता है। अब मैं आपको अगला पौधा दिखाता हूँ।
फ्रेंड्स, मेरा जो अगला पौधा है वो है हेलीक्रिसम का, यानी प्लास्टिक फूल का। ये देखिए ये पौधा बहुत ही अच्छा फूल है और ये जो है दोस्तों प्लास्टिक फूल इसका नाम इसलिए है क्योंकि इसके जो फ्लावर्स जो आते हैं वो देखने में पूरे प्लास्टिक के जैसे लगते हैं। जब आप फ्लावर खिलने के बाद जब आप छुएंगे तो ऐसा लगेगा कि जैसे ये आप प्लास्टिक का फूल को छू रहे हैं। तो दोस्तों यही एक फ्लावर है जो बहुत ही गजब का दोस्तों देखने में लगता है, प्लास्टिक की तरह एकदम। और इसके दोस्तों देखिए इस फ्लावर के भी बहुत सारी कलियां आ गई है और मैं इसके भी बड्स जो है काट दे रहा हूँ, क्योंकि काटने के बाद इसमें ढेर सारी नए नए ब्रांचेस आएगी और फिर उसमें बहुत सारे नए नए फूल खिलेंगे। तो ये काम आपको करना है। सर्दी के कुछ प्लांट ऐसे हैं जिसमें आपको ये जो pinching वाला जो काम है वही ज़रूर करना पड़ता है। pinching वाला काम करने से क्या होता है, नई नई कलियाँ ज़्यादा बनेगी और बहुत सारे ढेरों फूल खिलेंगे। और मैं दूसरा जो आपको बताया सरसों की खली का लिक्विड फर्टिलाइज़र, वो भी आपको देते रहना है प्रत्येक तीन से चार दिन में। ये दो काम आपको करना है और आपका पौधा जो है बहुत ही बुशी बनेगा और उसमें बहुत सारे नए नए फूल खिलेंगे। चलिए आपको दोस्तों अगला पौधा दिखाते हैं। अगला पौधा हमारा क्या है फ्रेंड्स, मेरा नेक्स्ट जो प्लांट है वो है एस्टर का प्लांट। और एस्टर का प्लांट दोस्तों एक ऐसा प्लांट है इसमें बहुत ही सुंदर फूल खिलते हैं। फूल जो है डेजी जैसे देखने में होते हैं, लेकिन ये जो एस्टर जो है दोस्तों वो सनफ्लावर फैमिली का प्लांट है, लेकिन इसके फूल काफ़ी सुंदर लगते हैं देखने में। और आप देख सकते हैं इसमें कितनी कलियाँ आई हैं। दोस्तों ये जो प्लांट है इसमें pinching की कोई भी ज़रूरत नहीं है दोस्तों, क्योंकि बहुत सारे प्लांट होते हैं उसमें pinching की ज़रूरत होती है। जैसा कि आपको मैंने अभी बताया, आपको दो तीन प्लांट दिखाया जिसमें pinching की ज़रूरत है। जैसे Marigold में आप pinching कर सकते हैं, अभी मैंने आपको प्लास्टिक फूल और कॉर्नफ्लावर दिखाया, उसमें आप pinching कर सकते हैं। लेकिन एस्टर का फ्लावर में दोस्तों pinching की कोई ज़रूरत नहीं है। आप देख सकते हैं इसमें कितनी सारी कलियाँ बन रही है, लगभग 10 से 12 कलियाँ दोस्तों ऊपर की ओर निकली हुई है और प्रत्येक ब्रांच से दोस्तों इसमें कलियाँ निकल रही है। तो ये जो प्लांट है इसमें pinching की आवश्यकता नहीं है और ये प्लांट दो स्मॉल और बिग दोनों पाया जाता है। और ये देखिए ये जो प्लांट है दोस्तों ये गजानिया का प्लांट है, इसमें भी pinching की कोई आवश्यकता नहीं है। इसमें नीचे से दोस्तों लीफ नोट से बहुत सारी कलियां निकलती है जो ऊपर की ओर आपको दिखेगी और धीरे-धीरे जो सारी कलियां हैं धीरे-धीरे ऊपर की ओर निकलेगी और इसमें बहुत सारे फूल खिलते हैं। इसमें भी कोई pinching की आवश्यकता नहीं है आपको। मैंने जब छोटा सा प्लांट ख़रीदा था दो रुपये का आपको दिखाया था, और आप देखिए मेरे प्लांट कितना बूसी हो गया है, बहुत ही बढ़िया इसमें फ्लावर खिल रहे हैं। और इसमें देखता हूँ मैं क्या कलर आता है। आपको इस प्लांट में भी वही फर्टिलाइज़र देना है जो मैंने आपको पहले बताया। और ये जो प्लांट है एस्टर हो चाहे गजानिया हो, इसे आपको फुल सनलाइट में रखना है। ये दोनों प्लांट जो है सन लविंग प्लांट है, जितना ज़्यादा फुल सनलाइट में रखेंगे आपका प्लांट उतना ही ज़्यादा बुशी होगा और बहुत ही जल्दी ग्रोथ करेगा। सिर्फ सरसों की खली का लिक्विड फर्टिलाइज़र आपको देते रहना है तीन से चार दिनों में, और आप देख सकते हैं उसमें कितनी कलियाँ आएंगी और भर भर के फूल खिलेगा।
ये मेरा दूसरा प्लांट है, मैंने दो प्लांट लगाया था, दो दो रुपये का मैंने दो प्लांट ख़रीदा था और ये प्लांट भी दोस्तों अच्छी तरह से ग्रोथ कर चुका है। और इस प्लांट में दोस्तों ये सौंफ का एक प्लांट उगाया है, मुझे लगता है ये फेनल का सौंफ का ही प्लांट है और हो सकता है इसका एक सीड जो है इस पॉट में गिर गया हो और उस कारण से इसमें जो ये पौधा उगाया काफ़ी सुंदर दोस्तों, इसके लिप्स से बहुत ही प्यारा लग रहा है, आप देख सकते हैं इस पौधे का लिप्स। और ये दोस्तों बिन बुलाए मेहमान की तरह आया है और बहुत ही अच्छा लग रहा है, कितना सुंदर लीव्स है। तो आप सौंफ का भी पौधा लगा सकते हैं अपने घर में। सौंफ जो है दोस्तों बहुत ही अच्छा प्लांट होता है। और ये देखिए ये मेरा कॉस्मोस का प्लांट, इसमें भी मैंने थोड़ी सी pinching की थी ऊपर से, लेकिन कॉस्मोस का प्लांट जो होता है उसमें pinching की कोई विशेष आवश्यकता नहीं है। Pinching करने से क्या होगा, आपका पौधा बूसी बनेगा, लेकिन ये जो पौधा है जब आप ऊपर की ओर जब इसमें फूल खिलने लगते हैं तो नीचे अपने आप इसमें बहुत सारी ब्रांचेस निकलने लगती है और सारे ब्रांचेस से फूल आने लगते हैं। तो आप कॉस्मोस का पौधा में आपके ऊपर है, आप pinching करें या ना करें, आपका पौधा जब फुल ब्लूम में आता है तो इसमें बहुत सारी कलियाँ खिलने लगती है और धीरे धीरे बढ़ने लगती है। नेक्स्ट जो मेरा प्लांट है ये आप देख सक रहे हैं दोस्तों, ये प्लांट है कैलेंडुला का प्लांट। और कैलेंडुला का प्लांट मैंने दो प्लांट खरीदा था और दोनों प्लांट को एक ही पॉट में लगा दिया है। और एक जो पौधा है दोस्तों वो क्रीम कलर का दोस्तों इसमें फ्लावर आया है और दूसरा जैसा आप देख रहे हैं वो ऑरेंज कलर का है, डीप ऑरेंज कलर का। इस बार मैंने दो ही प्लांट खरीदा था और उसमें से येलो कलर का एक भी प्लांट नहीं निकला है, एक ऑरेंज और एक क्रीम कलर का निकला है। और मैंने दोनों प्लांट को आप देख सकते हैं एक ही पॉट में लगा दिया है और ये इसमें बहुत ही अच्छा ग्रोथ हुआ और आप देख सकते हैं इसमें बहुत ही अब फ्लावर्स आ रहे हैं, धीरे धीरे बहुत सारे नए नए बर्ड्स बन रहे हैं। और इस पर भी आपको किसी भी तरह की pinching की कोई आवश्यकता नहीं है, तो आप ये पौधा ज़रूर लगा सकते हैं। यदि आपने अभी तक नहीं लगाया है तो आपको पूरा फुल ग्रोथ वाला पौधा मिल जाएगा पच्चीस से तीस रुपये में नर्सरी में, तो आप वो पौधा लाकर अभी भी अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। लेकिन यदि आप नवंबर महीने में लगाते हैं तो आपको इसके छोटे छोटे सीडलिंग्स मिलते हैं जो काफ़ी सस्ता होता है। इस तरह से आप ये पौधा ज़रूर अपने गार्डन में ऐड कीजिए और ये पौधा काफ़ी सुंदर है और इसके पत्ते बहुत ही अच्छा लगते हैं। मेरा नेक्स्ट जो प्लांट है ये पॉपी का प्लांट है, आप देख सकते हैं। पिछली वीडियो मैंने आपको दिखाया था कि जब मैंने प्लांट परचेस किया था दो दो रुपये में तो कितना छोटा सा नन्हा सा सीडलिंग्स था और अभी देखिए ये पूरा पॉट कवर कर लिया है, काफ़ी बूसी हो चुका है मेरा प्लांट। और इसका कारण है दोस्तों ये फर्टिलाइज़र, ये सरसों की खली का लिक्विड फर्टिलाइज़र जिसे मैंने दे देकर अपना पौधा जो है इतना सुंदर बूसी बना लिया हूँ। आप देख सकते हैं बस इतना छोट इतना सा भाग इसमें देना है। हर चार दिन में मैं एक ये फर्टिलाइज़र देता हूँ, चार से पाँच दिनों में, और आपका जो पौधा है काफ़ी बूसी हो जाता है, फुल ग्रोथ आ जाता है। और जब इसमें कलियाँ आ जाएंगी तब ये फर्टिलाइज़र मैं देना बंद कर दूँगा और उसके बाद मैं पोटास वाला फर्टिलाइज़र दूंगा, जिससे इसमें जो कलियां हैं वो ढेर सारे ब्लूम करे और बहुत सारी फूल आए दोस्तों। तो बस इस तरह से आपको पौधे की केयर करनी है। और काफ़ी सस्ता मैंने इस बार प्लांट ख़रीदा है और इन प्लांट को मैंने देखिए थोड़ी मेहनत करने के बाद कितना सुंदर बूसी बना लिया हूँ। इस तरह से प्लांट का आप यदि सेवा करते हैं, केयर करते हैं, तो आपका प्लांट जो है काफ़ी अच्छा और बूसी बनता है और ढेर सारे इसमें फूल आते हैं। तो बस दोस्तों आपको इस तरह से केयर करनी है, आपका भी पौधा जो है इसी तरह से ब्लूम करेगा, ढेरों कलियां बनेगी और बहुत सारा फूल खिलेगा। तो इस तरह से आपको मैं दिखाता हूँ नेक्स्ट जो मेरा पौधा है ये भरबीना का। भरबीना का मैंने आपको बताया था, मैंने तीन चार प्लांट लिया था, लेकिन दोस्तों बहुत सारे प्लांट मर चुका है और ये एक ही प्लांट इसमें ज़िंदा है। और ये प्लांट दोस्तों ठीक है, अब ये बड़ा हो रहा है और इसमें कुछ ही दिनों में कलियां खिलेंगी। और ये देखिए मेरा ये मेरी गोल्ड का प्लांट जो पूरी तरह से दो, दोस्तों रेड स्पाइडर माइट्स के अटैक से प्रभावित हो गया था, लेकिन मैंने उसे बचा लिया। और आप देख सकते हैं अब ये पौधा जो है अच्छी तरह से ब्लूम करना भी स्टार्ट कर दिया है। और ये पौधा जो है आपको फुल सनलाइट में रखना होता है। और ये देखिए मेरा जो है सीनेट मेरीगोल्ड जिसे कहते हैं, हजारी गेंदा, इसमें बहुत छोटे छोटे गेंदा का फूल आता है। और ये पौधा जो है मैंने दो दो रुपये में ख़रीदा था और इस पौधे में भी अब बहुत सारी ब्रांचेस निकल चुकी है और बहुत सारा जो है इसमें आप pinching करके ये पौधा को बूसी बना सकते हैं। मैंने एक दो बार pinching की है, लेकिन अब ये पौधा मैं pinching करना बंद कर दिया हूँ। और ये जो है चेरी गोल्ड का पौधा, इसमें भी दोस्तों आप pinching करके बहुत सारे नए नए जो है ब्रांचेस बना सकते हैं। मैंने एक पौधे में pinching किया और उसमें दोस्तों चार ब्रांचेस निकली है। Pinching करने से दोस्तों ये पौधा भी आपका बुशी होता है। देख सकते हैं मैंने बीस से जो है ये काट दिया था और उसके बाद इसमें दोस्तों टोटल चार ब्रांच निकली है। इस तरह से आप अपने पौधे को pinching कर कर बूसी कर सकते हैं। चेरी गोल्ड का पौधा में आप pinching कर सकते हैं, जिस तरह से आप मेरी गोल्ड के पौधे पे pinching करते हैं। लेकिन ठंड के सारे पौधे पे आपको pinching नहीं करनी होती है। तो ये सब आपको ध्यान रखना है कि कौन सा पौधा है जिसमें मैं pinching करूँ और कौन सा पौधा है जिसमें मैं pinching ना करूँ। तो इस तरह से दोस्तों मेरे इस ठंड के मैंने आपको सारा पौधा दिखाया जो मैंने एक या दो रुपये में ख़रीदा था। और दोस्तों बहुत सारे पौधे हैं जो मेरे पास फ्री के हैं, जिसमें मैंने कुछ भी खर्च नहीं किया। उन सारे पौधों को पर मैं एक अलग से वीडियो लेकर आपके पास आऊँगा और मैं दिखाऊंगा कि उन सारे पौधों पर किस तरह का ग्रोथ चल रहा है। तो, तो फ्रेंड्स आपको आज मैंने बताया कि मैंने अपने प्लांट्स पे क्या-क्या डाला है और किस तरह का फर्टिलाइज़र डाला है और क्या-क्या किया है जिसके कारण से मेरा पौधा जो है उस पर बहुत अच्छा ग्रोथ चल रहा है। तो आपको हमारा आज का वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके अवश्य बताएं। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोज़ मैं लाता रहता हूं फ्रेंड्स।